Hello students, कैसे आप लोग? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे मैं हूँ आप दोगे और यह है आपका प्यारा सा चैनल MP Center Student, हम लोग क्लास 12 की Physics को पढ़ रहे हैं और आज की इस वीडियो में हम जिन Topics को पढ़ेंगे वे Topics पहुत ही Important है और उनका Exam में आना लगवक Fix माना जाता है कौन से वे Topics हैं? वे Topics हैं वैदु देधरू के कारण उत्पन वैदु छेतर की तिवरता का मान वैदु देधरू से related जितने भी Topics आपके Exam में पूछे जा सकते थे वे सभी कलवाली वीडियो में हमने Clear कर दिया था आज की जो वीडियो है Most से भी Most Important है एकदम Fix माना जाता है कि यहां से Question आपके Exam में पांच नंबर में पूछा ही जाएगा ठेक है आज लोग क्या पढ़ेंगे? आज लोग पढ़ेंगे कि वैदु दीधरू जो है वो कितना वैदु छेतर की तिवरता पुत्पन करता है जिसमें Total 3 Heading हमें पढ़ दी है पहली Condition हम लोग पढ़ेंगे अच्छी स्थिती में कितना वैदु छेत की तिवरता का मान होगा दूसरी Condition में हम लोग पढ़ेंगे निरच्छी स्थिती में वैदु छेत की तिवरता का मान कितना होगा डिटल में आज की इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे तो चले आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्विस्ट अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा विडियो को लाइक और शेर नहीं किया है तो विडियो को लाइक और शेर भी कर दीजेगा अगर आपका कोई भी सुझाव है कोई भी कमेंट है या फिर कोई भी डाउट है जो आप में भेजना चाहते हैं, तो ये है हमारा Instagram ID यहाँ पे आप अपने प्रशन हमें भेज सकते हैं अगर आपको complete notes चाहिए तो भी आप यहाँ पे जो है contact हमसे कर सकते हैं डेली का डेली जो भी पढ़ाया जाता है वो उसको Telegram channel अपने प्रशन हमें भेज सकते हैं तो इतना काम आप फटा फट कर लीजेगा यहाँ पे follow करके हमें message कर सकते हैं ठीक है? और यहाँ पे notes के लिए आप डेली notes के लिए जो आइन हो सकते हैं तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, हमारा target क्या है वैद्दू दीदू के कारण उत्पन वैद्दू छित की तिवरता का मान निकालना पहले condition में, हम अच्छी स्थिती में वैद्दू छित की तिवरता का मान निकालेंगे दूसरी condition में, निरच्छी स्थिती में और तीसरी condition में किसी भी बेंदू पर लम्मा वीडियो है बड़ा वीडियो है आप अच्छे से लाश्ट तक बने रहेगा कोई वी डाउट आपको नहीं रहेगा तो पहली हेडिंग जो आपका इसमें बनता है वह बनता है वैदु दीदु के कारण अच्छे इस्थिती में वैदु छित्र की तिवरता आपके एक् जग प्राप्त कीजिए बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है बहुत ही इंपोर्टन हेडिंग है एक्जाम में पूरी गैरेंटी रहती है कि यह आता ही आता है तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो हमारा पहला हेडिंग है वैदु दीदु के कारण अ अच्छी इस्थिती में, ये अच्छी इस्थिती क्या होता है, सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा, अच्छी इस्थिती, हमने आपको बता रखा है वैदु देदु के बारे में, वैदु देदु क्या होता है, जब समान परिमाड किन्तु वीपरीत प्रकित के दो आवे वेस्तों के बीच की दूरी 2-L ली जाती है और कोई भी दूरी सदयव इसके मद्द बिंदू अरधात यहां से मापा जाएगा ठीक है, यह हमारे पास क्या है? वैद देदरू है क्या है? वैद देदरू अब हमें अच्छी इस्थिती अच्छी इस्थिती का मतलब होता है, दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा, ठीक है, मिलाने वाली रेखा पर उपस्थित बिंदू, ठीक है, पर उपस्थित बिंदू, जितने भी बिंदू होंगे, वे सारे बिंदू अच्छी इस्थिती के बिंदू होंगे, मतलब ये पहला आवेश है, ठीक है, ये दोसरा आवेश है, दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा, कौन सी रेखा मिला रही है, यहीं रेखा, अगर आगे बढ़ाएंगे इसको तो इधर चाहेगा, पीछे बढ़ाएंगे तो इधर चाहेगा, तो इस रेखा पर ये जो रेखा आपको मिल रहा है, इस रेखा पर जितनी भी बिंदु होंगे, चाहे यहां लिजे, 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 चाहे यहा चीज सिती में बैदुचित की तिवरता का मान निकालना है सबसे important इसका figure है ध्यान से figure आप समझेगा कोई भी doubt अगर आपको होना तो आप comment कर देजेगा या फिर instagram पे message कर देजेगा हम आपको बता देंगे ठीक है एक दमाशान है चले देखते हैं सबकोज करिए हमारे पास ये एक आवेश है ठीक है ये दूसरा आवेश है ये आवेश जो है हमारे पास ये है minus q आवेश ये है आपका plus q आवेश ठीक है ना अब देहान से आप समझेगा अगर हम आपसे कहें inch आवेश के बीश की दूरी बताईए तो आवेश की बीश की दूरी आप कहेंगे आवेश की जो बीश की दूरी होगी वो 2L होगी ठीक है आवेश के बीश की दूरी कितनी होगी 2L होगी चले ध्यान से ठीक है यहाँ पे हम कुछ 2L दूरी लेते है ये total distance कितनी है 2L है क्योंकि हम जानते हैं दोनों आवेसों के बीच की दूरी बैदू दिदू में क्या लिया जाता है 2L लिया जाता है हम मानलेते हैं कि ये वाला जो है ये वाला मद्ध बिंदू है दिदू का मद्ध बिंदू कहा है यहा है O, ठीक है न, तो इधर वाली जो distance होगी, वो L हो जाएगी, ठीक है, और इधर वाली जो distance होगी, वो भी कितनी हो जाएगी, L हो जाएगी, हमें कहां पर वैदुच्छत के तिवरता निकालनी है, अच्छी स्थिति में, अच्छी स्थिति मतलब क्या, दोनों आवेशों को मिला आने वाली रेखा पर उपस्थित विंदु के बारे में बात करेंगे, तो दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा पर उपस्थित विंदु, कुछ यहीं वाला बिंदु होगा, द्यान से, ठीक है न, हमने क्या कहा, अच्छी स्थिति में, अच्छी स्थिति में, क्या ये बिंदु अच्छी इस्थिती में है की नहीं है आप कहेंगे हाँ क्योंकि ये जितनी भी बिंदु है ये सभी बिंदु अच्छी इस्थिती में है क्यों क्योंकि ये दोनों आविशों को मिलाने वाले रेखा है और इस रेखा पर हमने यहां पे एक बिंदू ले लिया है इस बिंदू का नाम दे दिया है पी और ये बिंदू पी अच्छी इस्थती में है अग इसी बिंदू पी पर वैदू छित की तिवरता का मान कितना होगा ये हमें निकालना है हमें क्या निकालना है इस बिंदु पी पर वैदु छित्र की तिवरता का मान कितना होगा अगर हम आपसे पूछें कि ये जो बिंदु है ये बिंदु वैदु छित्र से कितनी दूर रखा है तो ये जो बिंदु है हम माल लेते हैं वैदु दीदु से बैद्व देद्रू से हम माल लेती है यह बिंद्व आर दूरी पर रखा हुआ है कितनी दूरी पर आर दूरी पर ठीक है यह distance हम ले लेती है कितना आर ठीक है और यहां पर distance कितना ले रहे है आर ले रहे है ठीक है यानि यह देद्व द्विद्रू से कितनी दूर है इस मालर दुर पर है ठीक है द्यान से बाप समझेंगे अब देखिए अगर यहां से यहां तक कि distance आ है और यह छोटी वाली distance कितना है L है तो यहां से यहां तक कि distance कितनी होगी R प्लस L होगी क्या ध्यान से आप समझेगा अगर हम आप से पूछे ये वाली distance कितना है तो r प्लस yl होगी क्या यहां से यहां तक total distance ये वाला r है ये वाला yl है तो total कितना हो जाएगा r प्लस yl हो जाएगा ठीक है न यानि ये वाली जो distance होगी ये वाली जो distance होगी वो कितना हो जाएगा आपका R प्लस L हो जाएगा ठीक है ना यहां से हम चरिश को कॉपी कर लेते हैं ठीक है यहां पर लगा देते हैं अर्थात यह वाला जो distance आपका आ रहा है वो कितना है R प्लस L होगा अगर हम यह वाली distance यहां से यहां तक पूछे तो कितना होगा यहां से यहां तक कि distance कितनी होगी तो यह total distance है R यह वाली distance है L तो इधर से इधर वाली distance कितनी होगी R minus L अरे इस पूरे distance में से इतना कम कर देते हैं उधर वाला बच जाएगा तो पूरा कितना है r कम कितना कर रहे है, l, तो इधर वाली जो distance है, वो कितनी है, r minus l है, ठीक है, तो हम इसको r minus l कर दे रहे है, ठीक है, यह वाली जो distance हमने लिया है, यह हमारा r minus l है, ठीक है, यह वाली जो distance हमने लिया है, ठीक है, यह हमारा कितना है, r minus l है, ठीक है, ओके, अब नार्मली आप सब चीज़े स्वेगर समझ गए होंगे, कहां से क्या हो रहा है, यह हमारे पास वैदु दिद्रू था, वैदु दिद्रू के अच्छी इस्तिती में एक बिंदू P है, इस ब बिंदू P, इस दिद्रू से कितनी दूर पे है, तो दिद्रू से जब भी दूरी ना पेंगे, तो उसके मध्ध बिंदू से मापेंगे, और मध्ध बिंदू से यह कितनी दूर पी है, r दूरी पर है, अगर हम पूचे यह बिंदू P, इस minus q आवेश से कितनी दूरी पर है, तो आप पहेंगे इतनी दूरी पर है मतलब R-L दूरी पर है अब हमें क्या करना है हमें करना है इस बिंदू P पर वैद्दू छित्र की तिवरता का मान निकालना है बिंदू P पर वैद्दू छित्र कौन कौन उत्पन कर सकता है तो इस बिंदू P पर वैदू चेत्र ये minus Q आवेश भी उत्पन कर सकता है plus Q आवेश भी उत्पन कर सकता है दो आवेश है तो दोनों यहाँ वैदू चेत्र उत्पन करेंगे हमने पढ़ रखा है कि कोई भी आवेश Q है वो अपनी सी इस्तमाल आर दूरी पर जो वैदुचेत की तिवरता उत्पन करता है उसका मान 1 upon 4 pi अपसाले 0 into q के बटे r का स्क्वाइर होता है हमने प्रूफ किया है किसी बिंदू आविश के काड़ वैदुचेत की तिवरता का मान कितना होता है 1 upon 4 pi अपसाले 0 into q के बटे r स्क्वाइर तो ये वाला आविश भी यहां वैदुचेत उत्पन करेगा अगर हम आपसे पुछे कौन सा आविश जादा वैदुचेत उत्पन करेगा ये वाला की ये वाला तो आप कहेंगे कि वैदुचेत की तिवरता होती वह दूरी के ब्यूत करमान उपाती होती है मतलब दूरी बढ़ेगा तो वैदुचेत की तिवरता कम होगी अर्थात ये ये दूरी जादा है मतलब इससे इसकी दूरी इतनी है और इससे इसकी दूरी इतनी है तो इन दोनों आवेशों में बिंदू P से दूर कौन है? ये वाला दूर है इसलिए ये कम वैद्दू छेतर उत्पन करेगा और ये वाला जो होगा ये ज़्यादा वैद्दू छेतर उत्पन करेगा मतलब दोनों वैद्दू छेत्र में से माइनस क्यों जो वैद्दू छेत्र उत्पन करेगा वो कम होगा प्लस क्यों जो वैद्दू छेत्र उत्पन करेगा वो जादा होगा अब वैद्दू छेत्र एक सदिस राशी है वैद्दुचित की तिवरता एक सदीस रासी है इसमें क्या होता है दिशा होता है तो चले बात करते हैं डायरेक्शन की क्या डायरेक्शन है क्या दिशा है सबसे पहले हम माल लेते हैं कि माइनस क्यू आवेस की कारड़ जो वैद्दुचित की तिवरता है माइनस Q आवेस की कारण वैदुच्छेत्र की तिवरता है वो हम कह रहे हैं even है कितना है even है तो even का मान अगर हमसे पूछेगा तो हम फार्वुला जानते हैं क्या जानते हैं 1 upon 4 pi epsilon 0 into q मतलब आवेस के परिमार से मतलब होता है चिन से हमें कोई भी मतलब नहीं होता बटे दूरी का square तो minus q आवेस इस बिंदुपी से कितनी दूर है आर प्लस यल दूर भी है तो आर प्लस यल का whole square माइनस q आवेस के कारण बिंदुपी पर हम ऐसे लिखते हैं बिंदुपी पर कितना हो जाएगा अब direction की बात करते हैं दीशा किधर होगा तो यह minus q आवेस है आप जानते हैं वैदुद बल रेखा है minus q आवेस में entry करती है प्रवेस करती है तो इसके कारण जो भी वैदुद छेत्र होगा वो कुछ इस direction में होगा द्यान से अब आप समझेंगे हम इसको हलकाशा अच्छे से system में बना देते हैं द्यान से आप समझेगा जो भी होगा वैदुद छेत्र वो इस direction में होगा कौन वाला? even वाला क्यों? क्योंकि ये minus q आवेस है और minus q आवेस में वैदुद बल रखा है ऐसे प्रवेश कर रही है अब द्यान से अगर हम आप से पूछी प्लस q आवेस की करण वैदुद छेत्र की तिवरता प्लस Q आवेस के कारण वैद्दू छित्र की तिवरता तो प्लस Q आवेस के कारण जो वैद्दू छित्र की तिवरता होगी उसका मान कितना होगा प्लस Q आवेस के कारण बिंदू P पर वैद्दू छित्र की तिवरता का मान कितना हो जाएगा बिन्दु P पर बैदुचित की तिवरता का मान आप जानते हैं क्या हो जाएगा कहेंगे कि ध्यान से आप समझेगा सुत्र होता है 1 upon 4 pi epsilon not into q बटे r square r मतलब दूरी का square दूरी कहा से लेंगे q मतलब आवेस तो q है q लेकर दिया दूरी यहां से यहां तक की दूरी कितनी है यहां से यहां तक की दूरी कितनी है यहां से यहां तक की दूरी है r minus l इसलिए हमने यहां क्या किया है r minus l का square किया है बात समझता एक नहीं प्लस q आवेस इसके कारण जो वैद्दुचित की तिवरता है इसके कारड जो वैद्दू छित की तिवरता है इसको हम E2 ले रहे है माइनस Q आवे इसके कारड बिंदू P पर जो वैद्दू छित की तिवरता है वह E1 है और E1 है 1 upon 4 pi अफसाले not Q के बटे R plus L का whole square कोई दिक्कत नहीं है plus Q आवे इसके कारड बिंदू P पर जो वैद्दू छित की तिवरता है E2 is equal to 1 upon 4 pi अफसाल नाट इन 2 आवे इस बटे दूरी का इस पर दूरी कितना था R minus L का whole square E1 की direction इधर होगा E2 का direction E2 plus है plus Q आवे इसके कारड तो इसकी जो दिशा होगे plus से बाहर निकलेगी तो plus से बाहर निकलेगी मतलब plus से बाहर निकलेगी मतलब जो भी होगा E2 वो इस direction में होगा अगर हम आपसे पूछे E1 और E2 में कौन ज़ादा है कौन कम है E1 और E2 में कौन ज़ादा है कौन कम है तो आप कहेंगे E1 और E2 में E2 जादा है E2 जादा क्यों है? क्योंकि E2 बिंदू P की नस्दीक है बिंदू P की नस्दीक है मतलब दूरी कम है और दूरी कम रहने पर वैद्दू छित की तिवरता कामान बढ़ जाता है यानि E1 और E2 में बड़ा कौन छोटा कौन? E2 बड़ा है E1 छोटा है आप ऐसे भी कर सकते है यहाँ पर ध्यान से देखिए 1 upon 4 pi epsilon 0 1 upon 4 pi epsilon 0 सेम सेम ओपर क्यू ओपर क्यू सेम सेम कि बढ़ चेंज यह नीचे वाला है तो अगर नीचे कम तो टोटल जो value आएगी वो ज़ादा आएगी तो यहाँ पर यह कम है R-L है यहाँ R-L है तो R-L से भाग देने मतलब E1 कम आएगा R-L से भाग देने कम से भाग देने तो टोटल वेल्यू क्या आजाएगी ज़ादा आजाएगी ठेक है तो हम करें कि E2 is greater than E1 E2 क्या है E1 से बड़ा है दो वेक्टर जब ठीक एक दूसरे के opposite direction में काम कर रही हूँ तो उनका परिडामी वेक्टर कैसे निकाला जाता है जब दो वेक्टर ठीक एक दूसरे के वीपरीत दिसा में कारे कर रही हूँ तो उनका परिडामी वेक्टर बड़ी वेक्टर में से चोटे वाले को घटा कर निकाला जाता है जैसे अगर हम आपसे कहें कि एक लोग 5 न्यूटन का बल इधर लगा रहे हैं दूसरा लोग 3 न्यूटन का बल इधर लगा रहे हैं तो ये जो बॉल है, ये सब कुछ कर ये बॉल है बॉल किधर जाएगी तो आप कहेंगे बॉल उधर जाएगी क्यों उधर जाएगी क्योंकि उधर जादा बल लग रहा है अच्छा कितनी से जाएगी परडामी बल कितना है तो आप कहेंगे पांच में से तीन घटा दीजी यानि दो न्यूटन के बल से गेद उधर चली जाए तो परडामी कैसे निकलेगा बड़े में से छोटे वाले को घटा दे कहेंगे कि अतह अतह बिंदु P पर परडामी वैदु छेत्र बिंदु P पर हमें कैसा परडामी वैदु छेत्र चाहिए तो P पर परडामी वैदु छेत्र ठीक है P पर परड़ामी बैदुच्छेतर E is equal to कितना हो जाएगा E is equal to हो जाएगा E2 minus E1 ठीक है E2 minus E1 बड़ी ब्रेकेट में से अब बड़ी वेक्टर में से छोटे वाले वेक्टर को क्या करते हैं घटा देते हैं ध्यान से वीजी चीज़े हैं अब आप mathematics से एकदम नार्मली कर सकते हैं E2 की value कितनी है यहाँ है कहा है 1 upon 4 pi epsilon 0 into q के बड़े r minus l का whole square ठीक है minus E1 E1 कहा है यहाँ है क्या है 1 upon 4 pi epsilon 0 into q के बड़े r plus l का whole square इन दोनों में कामन क्या है कामन खुज लेती है E is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 into q कामन है ध्यान से q कामन है ठीक है ना अब बचा क्या है वो लिखे इधर बचा है 1 के बटे में r minus l का whole square ठीक है इधर क्या बचा है 1 के बटे में r plus l का whole square ठीक है इसको हम थोड़ा सा systematic लिखते है q का गुड़ा एक में करेंगे q हो जाएगा q के बटे 4 pi epsilon 0 हो गया ठीक है इसको solve करते है solve कैसे करेंगे इसका गुड़ा इसमे इसका गुड़ा इसमे नीचे का गुड़ा नीचे में इसका गुड़ा इसमे करेंगे तो r plus l का whole square का गुड़ा एक में करेंगे तो मान में कोई परिवर्टन नहीं आएगा ठीक है इसका गुड़ा इसमे करेंगे तो एक में गुड़ा करेंगे तो मान में कोई भी परिवर्टन नहीं आएगा नीचे वाली का गुड़ा नीचे वाली भी मतलब R-L का whole square गुड़े R प्लस L का whole square ठीक है is equal to कितना हो जाएगा is equal to हो जाएगा Q के बटे 4 pi epsilon naught ध्यान से इसको A प्लस B के whole square से तोड़ देजिए A प्लस B का whole square क्या कहता है A square प्लस B square प्लस 2AB यहीं होगा कि दूसरा R square प्लस L square प्लस 2 R माइनस है माइनस लगाईए माइनस है तो ब्रैकेट लगाना पड़ेगा क्योंकि माइनस काम गड़बल करता है इससे A माइनस B के whole square से तोड़ ए तो A square प्लस B square माइनस 2AB बटे ध्यान से यहाँ इसका भी square है इसका भी square है तो whole square इसको लिख रहे है कैसे R minus L R प्लस L का whole square लिख सकते एक नहीं देखे इसका भी square था इसका square था हमने whole square लिख दिया क्या दिख्कत है whole square लिख दिया आसानी से समझ गए होंगे ठीके E is equal to हमारे पास कितना जाएगा ध्यान से Q के बटे 4 pi epsilon note R square plus L square plus 2 R minus है तो minus का भुगा करेंगे तो अंदर के सभी चिंज बदल जाएगे plus वाला minus और minus वाला plus तो यह R square minus हो जाएगा यह L square भी minus हो जाएगा यह minus 2 R e L क्या बनेगा 4 R e L ठीक है total के बटे इधर दियान से देखे एक bracket में A minus B दूसरे bracket में A plus B एक bracket में A minus B दूसरे bracket में A plus B सुत्र बनता है R square minus L square का A square minus B square का अभी हमने किबल इसको solve किया है इन सब के power में क्या लगा है whole square तो हमने क्या लगा दिया whole square ठीक है चले इतना पहले आप लोग note कर लीजिए इतना आप लोग note कर लीजिए तब इसके आगे हम लोग देखेंगे figure important है I hope figure आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कोई doubt नहीं रहा होगा ठीक है सबसे important figure है ठीक है note कर लीए note कर लीए चले next page भी हम लोग चलते हैं हमारे पास क्या है हमारे पास क्या है is equal to q बटे 4 pi epsilon naught हमारे पास क्या है is equal to q बटे 4 pi epsilon naught ठीक है उसके बाद क्या है ठीक है इधर दे आपसे देखे r square r square से cancel l square l square से भी क्या हो गया cancel बचा क्या अच्छे ये 4 areal नहीं रहेगा 4 areal नहीं रहेगा ये आपका है 2 areal ठीक है ना 2 areal है कहां से 4 areal आ जाएगा ठीक है 2 areal इधर 2 areal बचा इधर 2 areal बचा 2 areal 2 areal कितने areal हो जाएगे 4 areal तो उपर क्या बच रहा है 4 areal बटे बटे भी क्या है ध्यान से बटे में r square minus l square का whole square r square minus l square का whole square ये हमारी पास आ गया है अब ध्यान से समझेगा हम कह रहे हैं ये जो distance होती है दोनों आवेसों के बीच की ये बहुत कम होती है दोनों आवेसों के बीच की distance मतलब 2 areal उसका आधा कर दिया l वो और भी कम हो गया और ये जो हमें r हमने लिया है ये बहुत दूर लिया है अर्थात r बहुत बड़ा है यल बहुत छोटा है R क्या है? बहुत बड़ा यहां है इतना दूर और यल क्या है? बहुत छोटा है मतलब चुकि R is very greater than L R L से बहुत बड़ा है तब इसका जो square होगा R का square वो और भी बड़ा हो जाएगा L के square से अब example से आपको समझाते हैं सपूच करिए यल है आपका 0.1 और R है आपका 10 तो यल का square अगर करेंगे तो L का square करेंगे तो 0.01 आएगा और R का square करेंगे तो 100 आएगा, 10 का square कितना? 100 L R से छोटा था उसका square करने पर और भी छोटा आगया द्यान से L square देखे कितना चोटा होगे R square के तुला में? यानि अगर छोटी रासी है उसका square करेंगे वो और भी छोटी हो जाएगी इसलिए हम करें है कि R बहुत बड़ा है L से तो उसका square और भी बड़ा हो जाएगा L से मतलब ये जो L square है ये बहुत छोटी रासी है किसकी तुला में? R square के तुला में कहेंगे कि अतह L square R square की तुला में तुला में बहुत छोटी रासी है बहुत छोटी रासी है ठीक है? बहुत छोटी रासी है अतह अतह है बहुत छोटी है तो क्या करेंगे? L2 को R2 की तुलना में छोड़ देंगे, ठीक है? मतलब जहां भी हमें R2 दिखाएगा और L2 दिखादेगा, देखें? वहाँ पर R2 की तुलना में L2 को छोड़ देना है, ठीक ध्यां से, अता इसे हम कहेंगे, अता समीकर नमबर कुछ भी दे देते हैं, समीकर तीन दे देती है ठीक है अता समीकर तीन से अता समीकर तीन से समीकर तीन से क्या हो जाएगा इस R स्क्वाइर की तुल्ला में L स्क्वाइर को क्या करना है छोड़ना है यानि E is equal to होगा क्योंके बटे 4 pi epsilon naught ठीक है 4 pi RL है 4 RL है लिख दिया स्क्वाइर को छोड़ रहे है क्योंकि R स्क्वाइर बहुत बड़ी रासी है L स्क्वाइर बहुत छोटी रासी है बहुत बड़ी रासी में से बहुत छोटी रासी को घटाएंगे तो मान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा तो बड़ी में से छोटी कटा रहे हैं लगबग बड़ी के बराबर ही आएगा इसलिए r² को हमने क्या किया छोड़ दिया उपर क्या है पावर में 2 तो हमने क्या लगा दिया पावर में 2 क्या है यह इस इक्वल टू q के बटे 4 πाई epsilon 0 4 r yl के बटे r² का इस्क्वार करेंगे r के पावर 4 आएगा ठीक है r r से cancel यहां 3 बचेगा यहां कितना बचेगा 3 दियान से अब आगे दिखेंगे एक दो मासानी से आपको समझ में आएगा कोई दिक्कत नहीं is equal to कितना आगया is equal to कितना आगया q के बटे 4 pi epsilon naught into इधर 4 l है 4 l को हम लिख रहे है 2 into 2 l दियान से 4 l बचा था क्या लिख दिया 2 into 2 l और नीचे क्या है r cube है यह जो q है इसको अंदर ले कर जाते है तो इधर क्या बचेगा 1 upon 4 pi epsilon naught into यह दो रहने देती है यह जो q बचा हुआ है अब लिखते है q into 2 l यह वाला q यहां लाकर रख दिया q into 2 l बटे r q is equal to कितना हो जाएगा is equal to हो जाएगा आपका 1 upon 4 pi epsilon naught q into 2 l q into 2 l दीदरू आगुरूर होता है कल ही हमने बच कुपड़ाया था p होता है q into 2 l क्या होता है p होता है बटे क्या है r q यह जो आया आपका यह अच्छे इस्थिती में वैदुच्छेतर की तिवरता का मान है अच्छी इस्थिती में वैदुच्छित्र की तिवरता का मान है तो अच्छी इस्थिती में वैदुच्छित्र की तिवरता का मान कितना होता है E is equal to 1 upon 4 pi अफसाले 0 into 2 p बटे r q अगर हम आपसे पुछे direction आप हमें बताईए दिशा तो दिशा बहुत ही आसानी से आप बता सकती है दिशा हमने आपको बताया था कि E1 और E2 में जो बड़ा होगा उधर ही जाएगा तो E1 और E2 में बड़ा कौन है E2 यानि दिशा किदर होगी E2 वाली दिशा होगी E2 मतलब किदर से किदर मैनस Qc प्लस Qc दिशा किदर होगी माइनस Qc दिशा कीदर होगी जो परणामी वैदुच्छित्र है उसकी दिशा क्या है रिड़ावेश दिशा किया है नोट कर लीजिए एकदम आशान है सबसे पहलе आपको यहाँ करना है वैदु दीदु के कारण अच्छी स्थिती में वैदु छित की तिवरता का मान कितना है हमने आपको फीगर अच्छे से समझाया कोई वी डाउट आपको नहीं रहा होगा उसके बाद ये पूरा आपको नोट कर लेना है वैदु को पॉस करके नोट कर लीजी आसानी से कोई दिक्कत आपको नहीं होगी ठीक है चले अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे बहुत ही most important topic वैदु दीदु के कारण निरच्छी स्थिती में वैदु छित की तिवरता का मान ये जो आपने फर्स्ट अभी पढ़ा इसके बाद वाला जो है ना किसी भी बिन्दु पर वैदु छित की तिवरता का मान वो कभी की रेर केसिस में आता है लेकिन इन दोनों के आने के चांसे हाई होते है एक्जाम में ठीक है तो वैदु दीदु के कारण निरच्छी स्थिती में दो आभेश है दोनों की प्रकिती सेम सेम है कि अलग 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 दूरी पर रखे होते है अब इसके मद्दु पर सपोचकर एदु दीदु का मद्दु ओ है इस मद्दु पर आप लंब डाल दीजिए और इस लंब पर जितने भी बिंदु होंगे वे सभी बिंदो निरच्छी इस्थिती वाले बिंदु होंगे तो निरच्छी इस्थिती का मतलब है कि मद्ध बिंदु पर वीद्रू के कहां? मद्ध बिंदु पर ध्यान से आप अच्छी और निरच्छी के बारे में जानते रहिएगा खीची गई लम्ब रेखा पर उपस्थित बिन्दो ठीक है अच्छी इस्थिति मतलब दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा पर उपस्थित बिन्दो निरच्ची इस्थिति मतलब वीद्रू के मद्ध बिंदू पर जो लंब रेखा कीची गई है उस पर जो बिंदू होंगे वे सभी बिंदू निरच्ची इस्थिति वाले बिंदू होंगे ठीक है चलिए अब ध्यान से हम लोग आगे प्रूफ करेंगे कि निरच्ची इस्थि में वैद्दू छत्की तिवरता का मान कितना होता है ठीक है तो सकूच करिए ये हमारे पास क्या है ये हमारे पास एक वैद्दू देद्रू है वैद्दू देद्रू के दो आवेश हमने ले लिए है ये आवेश है आपका माइनस क्यू ये वाला आवेश है प्लस क्यू ठीक ह ले जाती है कितना तू ले जाती है ठीक अब यहां पे मान लेते हैं इस दूइद्रू का ये वाला जो बिंदू है ये मद्ध बिंदू का बिंदू है हम मान लेते हैं ठीक है हमें निरच्छी इस्थिति चाहिए तो निरच्छी इस्थिति मतलब इस मद्ध बिंदू पे हमें क्या खीचना है लंब खीचना है ठीक है तभी तो निरच्छी इस्तिती होगा तो हमने इस पे लंब खीच दिया और इस पे निरच्छी इस्तिती बना लिया ठीक है ये जो बिंदू है ये कैसा बिंदू है निरच्छी इस्तिती का बिंदू है ठीक है अब इस पे इस वाली र बिंदू है हमाल लेते हैं इस रेखा पर यहां पर एक बिंदू है इस बिंदू का नाम हमने दे दिया है P ये बिंदू निरच्छी स्थती में है हाँ है इस बिंदू P पर हमें वैद्दू छित की तिपरता कामान निकालना है इस बिंदू P पर वैद्दू छित की तिपरता क हम माल लेते हैं कि जो डिस्टिंस हमें दिया हुआ है जो डिस्टिंस दिया हुआ है वो आर दिया हुआ है तो यह बिंदू कितनी दूर है यहां मद बिंदू ओशेमा पेंगे तो बिंदू कितनी दूर है इसमाल आर दूरी पर है ध्यान से बाप समझेंगे यह माइनस क्यू आवेस यहां कितना वैदू छेत उत्पन करेगा अगर हमें निकालना है तो माइनस क्यू आवेस से इस बिंदू पी की बीच की हमें दूरी चाहिए तो पहले हम दूरी के बारे में बात कर लेते हैं ठीक है माइनस क्यू आवेस के कारण यहाँ पे जो भी distance बन रहा है उसको पहले clear करते हैं माइनस क्यू आवेस के कारण जो distance हमारा बनेगा ठीक है उसको हम लोग ले ले चलिए अब ध्यान से देखे ठीक कुछ ऐसा होगा अभी आप एकदम clearly आसानी से समझ पाएंगे कोई भी आपको दिखकत नहीं होगी अब ध्यान से समझेगा यह वाली जो distance है यह वाली जो distance है यह L है क्योंकि आप जानते है दोनों आवेसों के बीच की दूरी कितनी होती है 2L तो इधर वाली जो distance होगी वो कितनी होगी L होगी ठीक है यह distance यहां से यहां तक अगर हम आपको यहां पे clear करें ठीक है न यह वाला जो distance है आपका अब आपको अच्छे से दिखाई देगा ठीक है यह वाली distance यहां से यहां तक आ रहे है अगर इसका color हम चिंज करने का प्रयाश करें ठीक है न तो color अगर हम चिंज करें color size से चिंज नहीं हो पाएगा चले ठीक है कोई बात नहीं अब दिहान से आप समझेगा इस बिंदू P पर कौन कौन वैद्दुच्छे तर उत्पन्द कर सकता है इस बिंदू P पर वैद्दुच्छे तर उत्पन्द कर सकता है यह minus Q आविस और यह plus Q आविस minus Q आविस कितना वैद्दुच्छे तर अगर उत्पन्द करेगा तो हमें यहां से यहां तक की दूरी चाहिए यानि हमें यह distance चाहिए तो distance निकालते हैं सब पूच करते हैं, ये वाला जो बिंदू है, इसको हमने नाम दिया A, ये वाला जो बिंदू है, इसको नाम दिया B, ये लंब रिखा है, मतलब P, A, O, एक समकोड त्रिभूज है, कैसा समकोड त्रिभूज है, कहेंगे कि समकोड त्रिभूज, समकोड त्रिभूज पी ए ओ में अब पाइथागुरस प्रमी लगा देते हैं समकोड त्रिभूज में तो पाइथागुरस प्रमी लगता है पाइथागुरस प्रमी सी पाइथागुरस प्रमी सी पाइथागुरस प्रमी कहता है पाइतागुरस्पर में कहता है कि करड़ का स्क्वाइर बराबर होता है लंब का स्क्वाइर प्लस बेस का स्क्वाइर करड़ कौन है करड़ कौन है 90 अंस के सामने वाला करड़ होता है करड़ मतलब AP है ठीक है AP है जितना ये आएगा उतना ये भी आएगा क्यूं क्योंकि ये L, ये R ये L, ये R सिम सिम condition तो जितना A P आएगा उतना ही B P आएगा तो A P का ही square इज गूल्ड P, P मतलब perpendicular perpendicular मतलब لمb, لمb कितना है R का ही square B मतलब 20, 20 कितना है L का ही square ये square हटेगा तो इधर के आएगा अंडरूड में आएगा तो अंडरूड में कितना आजाएगा आपका R² प्लस L² कोई तिक्कत नहीं है नियान से एक एक स्टेप हम लोग करते चलेंगे आपको कोई भी डाउट नहीं होगा ठीक है अगर हम आपसे पूछे AP निकाल ले आपने ठीक इसी प्रकार से P भी निकालेंगे पाइथागुरोष प्रमिलागा के इस समकोड त्रिभूज में तो इसी प्रकार से लेकिन हमें निकालना रही है हम डारेक्ट लिखेंगे इसी प्रकार से हमारी पास जो BP होगा BP BP की भी बैलू कितनी आएगी BP की भी बैलू आएगी अंडर रोड में R स्क्वाईर प्लस L स्क्वाईर अंडर रोड में R स्क्वाईर प्लस L स्क्वाईर आगी हमें जुरूत पढ़ेगा Hospital का इसी लिए हम आभी निकाल लेते हैं यहाँ पे cost ठीटा cost ठीटा क्या होता है? आधार बटी कर्ड द्यान से आधार का मतलब क्या होता है 20 20 मतलब ये वाला 20 मतलब 20 मतलब 20 का मतलब हो जाएगा नीचे वाला ये L बटी कर्ड कर्ड मतलब ये वाले distance ये मतलब कौन? AP और AP की value अभी अभी इमने निकाला है कितना है? अंडरोड में R square plus L square ये cost ठीटा की value है equation number 1 अब हमी यहां से यहां तक की distance पता चल गई AP से PKBs की दूरी पता चल गई तो वैद्दू छित की तेवरता निकाल सकते हैं यहां से यहां तक की distance पता चल गई तो वैद्दू छित की तेवरता निकाल सकते हैं distance के द्वारा ही तो वैद्दू छित की तेवरता निकाली जाती है ध्यान से वागे हम लोग पढ़ते हैं देखे ध्यान से minus Q आवेश की कारण कहां पे बिन्दू पीपर बिन्दू पीपर वैद्दू छित की तेवरता बिन्दू पीपर बैदु छितर की तिवरता कितनी हो जाएगी आप बता सकते हैं मान लेते हैं even है even is equal to हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon not into always always क्या है Q हमें परेडाम से मतलब है चिन से कोई मतलब नहीं बटे दूरी का इसको है तो minus Q से कहा के दूरी बिंदू P से minus Q से बिंदू P की दूरी मतलब A P और A P कितना है under root में R square plus L square यह तो हमने लिखा कि इसके दूरी का square कर दिया यहाँ पर हमें मिला है under root square cancel यानि even की जो value आएगी even is equal to आएगा 1 upon 4 pi epsilon not into Q के बटे R square plus L square ठीक है equation number 2 यह क्या आया है minus Q आवेस के कार्ट वैदुचित की तिवरता का मान अब इसमें दिशा है वैदुचित की तिवरता सदिस्राशी है तो सदिस्राशी है तो दिशा है दिशा किदर है दिशा minus Q आवेस में प्रवीश करती है तो minus Q आवेस में प्रवीश करती है मतलब जो भी दिशा होगा वो कुछ ऐसा होगा even की दिशा कुछ ऐसी होगी ध्यान जिरे के even में प्रवीश कर रहा है अब आगे बढ़ते हैं हम बात करते हैं किसके करण वैद्दू छित की दिवरता हम बात करते हैं किसके करण वैद्दू छित की दिवरता बात करते हैं plus Q आवेस की करण वैद्दू छित की दिवरता ठीक है तो plus Q आवेस की करण plus Q आवेस की करण plus Q आवेस की करण बिन्दू P पर वैद्दू छित की तिवरता बिन्दू P पर वैद्दू छित की तिवरता दो ही आविश हैं और दो ही आविश यहां वैद्दू छित उत्पन कर सकते हैं अगर तीसरा आविश होता तो वो भी वैद्दू छित की तिवरता उत्पन करता वो भी निकालते तब प्रडा में निकालते लेकिन याख के बոब्ड զो है तो दोनों के कारवल सीक्या निकालाब वैद्धू च्छितर की तिबरता अब बाद में निकालेंगे प्रडा में तो ठीक है प्लस क्यू आवेस के विंदू दूरी का e square, मतलब इस plus q आवेस से इस बिंदू के बीच की दूरी, कितना है bp और bp का मान हमने निकाल रखा है, कितना है under root में r square plus l square का whole square, under root square cancel, e2 is equal to हमारे पास क्या आगया, e2 is equal to आगया 1 upon 4 pi epsilon 0 into q के बटे r square plus l square, equation number 3, क्या e1 और e2 सेम सी में हैं, आप ध्यान से देख के बताईए, जितना बैदूच्छित्र e1 उत्पन कर रहा है, 1 upon 4 pi epsilon 0, q बटे r square plus r square, e2 ही उतना है, सेम सेम, यहाँ e1 is equal to e2 है, यहाँ e1 is equal to e2 है, अब ध्यान से समझेगा, आप direction e2 की बात करते है, e2 मतलब plus q आवेश है, तो plus q आवेश से बैदूद बल रिखा है, ऐसे बाहर निकलेंगी, बाहर निकलेंगी मतलब यहाँ से कुछ ऐसे बनेगा, e2 की जो value होगी, वो कुछ ऐसी होगी, क्योंकि इससे बाहर निकलना चाहिए, तो देखें, बाहर निकल रहा है, minus q में प्रवेश करना चाहिए, तो minus q में प्रवेश कर रहा है, अब e1 इधर कारी कर रहा है, e2 इधर कारी कर रहा है, अब e1 और e2 का परडामी कैसे निकलेगा, सबसे important चीज, resultant कैसे निकलेगा, तो resultant कैसे निकलेगा जब दो vector किसी code पर कारे कर रही हों तो उनका परेडामी vector हम जानते हैं एक सुत्र पढ़ा है R square A square pls B square pls 2AB cos theta से निकालते हैं जैसे E1 और E2 किसी कोड़ पर कारे कर रही है तो इनका परडामी इस वाले सुत्र से निकाला जाता है अब हम निकालते हैं कोड़ कितना है हम माल लेते हैं ये वाला कोड़ है ठीटा ये वाला कोड़ कितना है ठीटा है अगर ये code theta तो ये वाला भी code कितना होगा theta क्यों क्योंकि ये एक सम्दिबाओं त्रिबुज है और सम्दिबाओं त्रिबुज में बराबर भुजाओं के सामने के code भी बराबर होते हैं ये ये बराबर है ये बराबर है तो बराबर भुजाओं के सामने के code भी क्या होते हैं ये code theta तो ये वाला भी क्या हो जाएगा theta हमने पढ़ा है त्रिबुजों का बहिस code बहिस code प्रमे में कहता है कि अगर कोई त्रिबुज है त्रिबुज की किसी एक भुजा को आप ऐसे आगे बढ़ा दीज तो यह जो बाहर कोड़ बनेगा इस वाले कोड़ का मान अंदर के इसके जस्ट बगल में जो कोड़ है इसको छोड़ देजे बाहर के जो दो कोड़ है दूर वाले इन दोनों को जोड़ करके लेकिए ठीटा ये ठीटा तो ये वाला टूठीटा हो जाएगा फिर से समझे ये ह चुमारे पास कोई त्रिभूज है, इस त्रिभूज में हमने एक बूजा को बढ़ा दिया, तो ये बाहर वाला कोड बना, इस बाहर वाले कोड का मान इसके जश्ट बगल में जो है, उसको छोड़ देना है, बाकी जो दो कोड बन रहे, इनको जोड़ने पर मिलेगा, अगर यह 30 अंस है यह 40 अंस है तो इस वाले कोड का मान 70 अंस होगा सीम तरीके से यह एक त्रबुज है त्रबुज की इस बुजा को आगे बढ़ा दिया गया है तो यहां पे एक बाहर कोड बन रहा है इस बाहर वाले कोड का मान दूर के दोनों कोड चोड़ेंगे दूर के दोनों कोड को जोड की यह बराबर होगा यानि ठीटा ठीटा कितना होगा ठीटा ठीटा यह जो कोड होगा यह टू ठीटा होगा यानि E1 और E2 किस कोड पे काम कर रहे हैं E1 और E2 ठीटा कोड पर काम कर रहे हैं ठीक है, 2 theta code पर, E1 और E2 किसके बीच में काम कर रहे हैं, दोनों के बीच का code कितना है, 2 theta, ओके, कहेंगे कि आता है, बिंदु P पर, बिंदु P पर, परडामी वैदू छितर, ठीक है, परडामी वैदू छितर, ठीक है, परडामी वैदू छितर, प्रणामी वैद्दुच्यत्र कैसे निकलेगा हमने आपको बताया जब किसी कोड पर कारे करते हैं तो उनका प्रणामी वैद्दुच्यत्र इस वाले सुत्र से निकलता है E1 square प्लस E2 square प्लस 2 E1 E2 cos theta ठीटा मतलब कोड और कोड कितना है यहाँ पे 2 theta है क्या E1 और E2 बराबर है हाँ E1 और E2 बराबर है तो E1 की जगह E2 लिखा जा सकता है और E2 की जगह E1 लिखा जा सकता है यानि even square और e2 की जग़ह क्या लिख देते हैं ? क्योंकि दोनुक्त क्या हैं ? जहाँ जहाँ e2 दीखेगा वहाँ वहाँ लिख दे रहे हैं ? even लिख दे रहे हैं यानि is equal to क्या हो जाएगा ? is equal to even square even square 2 even square ठीक है ? यहाँ even का गुड़ा even में करेंगे 2 even का square फिर क्या हमारे पास आया cos 2 theta आया 2 even square common है next page पे इसको common करेंगे 2 even square common करेंगे तो यह क्या बचेगा 1 plus cos 2 theta बचेगा ध्यान से यानि जो e की value आ रही है वो आ रही है under root में क्या common हम ने कहा है क्या common ध्यान से देखिए common क्या है 2 even square common है या फिर आप even square के वल common करेंगे के वल even square common करेंगे ठीक है ना के वल even square common करेंगे जाद अच्छे समझ पाएंगे ठीक है even square common करते है even square common करेंगे अगर तो क्या बचेगा 2 plus 2 cos theta ध्यान जो देखिए यही बचेगा कि कोई दूसरा चीश बचेगा अगर even square common करेंगे तो 2 plus 2 cos 2 theta बचेगा 2 plus 2 cos 2 theta बचेगा ध्यान से अब एकदम आसानी से आप लोग कर पाएंगे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है even square 2 plus 2 cos theta cos 2 theta का सुत्र होता है cos 2 theta का सुत्र होता है 2 cos square theta minus 1 यह cos 2 theta का सुत्र है यह आप जानते रहिए ठीक है न cos 2 theta का सुत्र क्या होता है 2 cos square theta minus 1 यानि is equal to कितना हो जाएगा even square ठीक है 2 plus 2 का गुड़ा 2 में करेंगे 4 cos square theta minus 2 यह 2 2 से क्या हो गया cancel हो गया is equal to कितना हो जाएगा even square even square इधर क्या बचा है 4 cos square theta अब सबको under root में से बाहर निकाल लीजे even square बाहर निकलेगा even 4 बाहर निकलेगा 2 cos square बाहर निकलेगा cos theta अब even और cos theta का मान रख दीजे even even की value कितनी है even की value कितनी है even की value आप यहाँ पे देख रहे हैं कितना है 1 upon 4 pi epsilon 0 into q के बटे r square plus l square ठीक है तो लिखेंगे 1 upon 4 pi epsilon 0 into q के बटे r square plus l square into 2 cos theta cos theta की value कितनी है cos theta की value हमने कितनी निकाल रखी है ठीक है cos theta की value कितनी है cos theta की value है l के बटे under root में r square plus l square ठीक है L की बटी अंडर रूड में R स्क्वाइर प्लस L स्क्वाइर ठीक है अब इसको सॉल्व करेंगे रेजल्ट आ जाएगा 1 अपान 4 पाई एप साइले नोट into Q into 2L उपर क्या है मारे पास Q into 2L इधर क्या है R स्क्वाइर प्लस L स्क्वाइर ठीक है इधर क्या है R स्क्वाइर प्लस L स्क्वाइर करडी में करडी में हम लिख दे रहे हैं घात में 1 बटी 2 करडी को क्या लिख दे रहे हैं घात में 1 बटी 2 कोई दिक्कत नहीं है करडी हटेगा तो घात में 1 बटी 2 लग जाएगा E is equal to कितना आ गया E is equal to कितना आ गया 1 upon 4 pi epsilon 0 into Q into 2 L Q into 2 L को हमने नाम दिया P R square plus L square यहां घात 1 है यहां घात 1 बटा 2 है तो घात में अधार समानानी पर घात क्या होता है जूड जाता है तो R square plus L square जूडेंगे घात तो 1 में 1 बटा 2 जोडेंगे तो कितना आएगा 1 में 1 बटा 2 जोडेंगे तो 3 बटा 2 आएगा हमने बग को बताया था जस्ट इसके पहले वाले में चुकि R is very very greater than L this implies that R square is very very greater than L square अगर R L से बहुत बढ़ा है तो square square और भी बढ़ा हो जाएगा मतलब L square को R square की तुलना में की तुलना में छोड़ देंगे क्या कर देंगे? छोड़ देंगे छोड़ दें? छोड़ दें? ओके क्या हो जाएगा? is equal to क्या हो जाएगा? is equal to हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 into P बटे L square को छोड़ना है तो R square के घाते 3 बटा 2, 2 दोशे cancel, is equal to क्या हैगा? 1 upon 4 pi epsilon 0 into P के बटे R q यह है निरच्छी इस्तिती में वैदु छेत की तिवरता का मान कितना आशान तरीके से हमने आपको total proof कराया है आसानी से आप समझ गए होंगे आपको कोई भी doubt नहीं रहा होगा कितना आसान तरीके से सबसे पहले हमने आपको क्या बता है? सबसे पहले हमने आपको बताया निरच्छी इस्तिती क्या होता है मद्ध बिंदू पर जो भी लंब रिखा खीची गए उस पर जितने भी बिंदू होंगे वो निरच्छी स्तिती के बिंदू होंगे यह पूरा डाइग्राम हमने आपको बना के अच्छे से समझाया पाइथा गुरस प्रमि लगा करके हमने यह distance निकाला माइनस क्यू आवे इसके काड़ बैदू चित की बिंदू इतनी है यहां हमने देखा इवन इटू बराबर है जब दो वेक्टर किसी कोड पर कारे कर रहे हो तो उनका परेडामी हम लोग इस वाले सुत्र से निकालते है हमने मान रख्खा आसानी से आ गया नोट कर लिजे विड़ो को पॉस करके नोट कर लिजे ठीक है विड़ो को पॉस करके नोट कर लिजे एकदम आशान है अगर हम आपसे पूछे दिसा क्या है डारिक्शन तो दिसा क्या होगी दिसा क्या होगी दिसा ध्यान से दिखिए, एक वेक्टर even इधर कारे कर रहा है, एक वेक्टर e2 इधर कारे कर रहा है, तो जो direction होगा, जो resultant आएगा, वो इसके बीच में ऐसे कहीं आएगा, और बीच में चुकि अगर even बड़ा होता, तो ये even की और जुक जाता, अगर e2 बड़ा होता, तो ये even की plus q से minus q की और, plus q से, देखिए, इधर से ऐसे जा रहा है, यानि, plus q से minus q की और, और दीध्रू के समानतर होगा, यानि जो दिशा होगी, भी दीध्रू के समानतर, समांतर द्वीद्रू के समांतर मैनस क्यू सारी P से मैनस क्यू की ओर मैनस क्यू की ओर ये डायरेक्षण हो जाएगा ठीक है नोट कर लीजे आप लोग नोट कर लीजे एकदम आशान है यहां से नोट करना स्टार्ट करिए निरची इस्तिती में वैदुचित की तिवरता का मान कितना है नोट कर लेजे एकदम आशान है कोई विडाउट आपको नहीं होगा आशानी से आप कर सकते हैं इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं हमारा जो एक लास्ट टॉपिक बचा हुआ है जो बहुत तो एक्जाम में नहीं पूछा जाता है लेकिन सेल्वस में है इसले इसको हम लोग कर लेते हैं वो कौनटा सा टॉपिक है वैदुद दीदु के कारण किसी भी बिंदु पर वैदुचित की तिवरता का मान कितना होता है निकाल लिया हमने निरची इस्तिती में वैदुचित की तिवरता का मान निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे जैसे यह माइनस की वावेस है यह प्लस की वावेस है ठीक है दोनों आवेशों के बीच की जो डिस्टेंस है ठीक है न हम जानते है डिस्टेंस कितना लिया जाता है डिस्टेंस लिया जाता है टू एल ठीक है दोनों ठीक है यह point P इस द्वीद्रू से मतलब मद्ध बिंदू से कोई भी दूरी मापेंगे कहां से मापेंगे मद्ध बिंदू से मापेंगे द्वीद्रू से माल लेते हैं कितनी दूरी पर है यह जो है द्वीद्रू से कितनी दूरी पर है यह द्वीद्रू से माल लेते हैं इस मा ना अरे दोली पर हैं ठीके ना अब यह जो, पॉइंट है यह ना तो अच्छी स्थिती में है और नहीं निरची स्थिती में है तब पेंदू अच्छी इस्थिती में है न तो निरच्छी इस्थिती में है तब पैदुचित की तिवरता का मान कैसी निकालेंगे द्यान से अब आप समझेंगे बहुत important topic है और इसका सबसे important figure है जो figure समझ गया आशानी से इकदम आशानी से इसको कर जाएगा कोई विल्कत नहीं आएगी द्यान से देखियेगा ये minus की वावेश है ये plus की वावेश है हम जानते हैं कि वैदूदीदू में हमिशा आता है द्वीदूद आगोर्ण है ठीक है अगर वैद्दू दीद्रू है तो वैद्दू दीद्रू आगरूड भी होगा जिसकी दिशा माइनस Q आवेश से प्लस Q आवेश की ओर होती है ठीक है तो ये वैद्दू दीद्रू है इसमें दिशा है दिशा क्या है माइनस Q आवेश से प्लस Q आवेश की ओर ध्यान स यानि यहां पे हम नहीं मना दिया है वीद्रू आगुड इसमाल पी अर्थाग इस इसमाल पी का मान कितना होगा रहे इसको ही तो हम यूज करते आ रहे हैं पी स्माल पी ब्रावर क्या होता है क्यों टू यह दोनों आविश में से किसी एक आविश का गुड़नफल अविश का परिमाड और दोनों आविशों के बीश की दूरी का गुड़नफल अब इस पी को जो की सदीस रासी है दो पार्ट में तोड़ देते है इसका जो पहला पार्ट है वो उस डारेक्शन में करेंगे जिस डारेक्शन में यह बिंदू है तो पहला पार्ट हम लोग करे वो पहला पार्ट इधर करेंगे ठीक है यह इसका हमने पहला पार्ट कर दिया पहला पार्ट जो आया इसका वो इस डायरिक्शन में है ध्यान से आप देखेंगे यह माल लेती है एक चीज कि यह जो बिंदु है यह दूईद्रू के साथ ठीटा कोड पर इस्थित है किस कोड इस प का पहला पार्ट हमने इधर किया अब जो दूसरा पार्ट होगा उस पहले वाले पार्ट के परपेंडिकुलर होगा क्योंकि वेक्टरों के वियोजन में हमने पढ़ा है कि जो दो पार्ट होते है दोनों पार्ट एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते है तो जो दूस से पूछे इस वाले पार्ट का मान बताईए इस वाले पार्ट का मान बताईए तो इस वाले पार्ट का जो मान होगा इस वाले पार्ट का जो मान होगा वो होगा पी कॉस ठीटा क्यों क्यों कि ये कॉस में जाएगा क्यों कि इस वाले पार्ट के साथ क्या लगा हुआ है इस P के दो पार्ट हमने कर दिये, एक P cos theta, दूसरा P side theta, अब आप आगे ध्यान से समझेगा, ये P है, P है मतलब द्वीद्रू आगुर्ड है, और द्वीद्रू आगुर्ड तभी उत्पन हो सकता है, जब द्वीद्रू हो, यहाँ पे एक द्वीद्रू आगुर्ड उत्पन ह हो रहा है, ठीक है, जिसका direction इस साइड में है, मतलब यहाँ एक द्वीद्रू जरूर होगा, और उस द्वीद्रू का जो positive सिरा होगा, वो इधर होगा, ठीक है, positive सिरा किदर होगा, इधर क्यों, क्योंकि जो direction होता है, वो minus Q से plus Q आविद्रू होता है, इस P के हमने दो पार् इस प कोश्टिटा में P आ रहा है, P मतलब द्वीद्रू आगुर्ड, द्वीद्रू आगुर्ड तभी आ सकता है, जब वहाँ पे वैद्दू द्वीद्रू हो, यानि यहाँ पर कोई न कोई वैद्दू द्वीद्रू है, और उस द्वीद्रू का plus सिरा इधर होगा, क्यो क्योंकि जो जिसा होता है, वो minus से plus की ओर होता है, यानि यानि यहाँ पर एक द्वीद्रू है, तीक है, द्वीद्रू है और जिसकी direction हमने दिखा दी, कुछ यहाँ पर, यानि यहाँ पर एक आविश हमारी पास आया, जो minus q की रूप का लिया होगा, और इधर एक आविश रहा होगा प्लस क्यू तभी तो direction ऐसे बन रहा है ठीक है अब यहाँ पर इसी प्रकार से यह वाली condition भी है हमारे पास इधर पी साइन टीटा मतलब पी है मतलब कौन होगा द्विद्रू होगा यानि उसका प्लस वाला सीरा इधर होगा क्योंकि माइनस क्यू से प्लस क्यू क्यूर होता है यानि यहाँ भी हमें एक द्विद्रू है ठीक है ध्यान से आप समझ ये एकदम easy से हम आपको समझा देंगे कोई वी doubt नहीं होगा ठीक हमारे पास क्या मिला ये हमारे पास एक द्वीदरू मिला ठीक है जिसका आगुरुड पी कॉस्ट ठीटा है ये दूसरा द्वीदरू मिला जिसका आगुरुड पी साइन ठीटा है अगर हम इस पी कॉस्ट ठीटा की बात करें बाकी सारी चीज़े भोल जाए, किवल इस P cos theta की बात करे, तो क्या P cos theta के अच्छी इस्थिती में ये बिंदू P है क्या, देखे P cos theta वाली ही line में ये बिंदू P पढ़ रहा है, यानि P cos theta, अभी द्वीद्रू P था, लेकिन अब क्या हो गया है, P cos theta हो गया है, और इस P cos theta, या यानि ये जो द्वीद्रू है, इस द्वीद्रू के अच्छी इस्थिती में ये बिंदू P है, यही line हम लिखने जा रहे है, कहेंगे कि P cos theta के कारण, अच्छी इस्थिती में, अच्छी इस्थिती में, अच्छी इस्थिती में, अच्छी इस्थिती में है ना P cos theta के कारण, बैदू छित्कीती बरता कितनी हो जाएगी अच्छी इस्तिती में हमने प्रोफ किया हमने प्रोफ किया e is equal to होता है 1 upon 4 pi epsilon naught into 2p लेकिन यह पी नहीं है यहां p cos theta है इसले करहें 2p cos theta बटे R cube यहां से यहां तक की जो distance हमने लिया है वो कितना लिया है R cube ही तो लिया है ठीक है R cube ही लिया है equation number 1 अच्छे इसका direction कोई बता दे तो कहेंगे कि इसकी जो direction होगी हमने पढ़ा है वो minus q आवेस से plus q आवेस की उरुती है यानि जो भी direction होगा वो इधर होगा e1 का जो भी direction होगा वो उधर होगा ठीक है अब हम आप से कह रही है अब हम आप से कह रही है ठीक है क्या कह रही है ये जो second वाला है second वाला second वाला कौन्ग सा P sign theta ये मद्ड बिन्दू और ये दुद्रू आगूर ये दुद्रू की मद बिंदू पर ये लाइन लंब खीची गई है क्या हम कहेंगे कैसे मैं पता ये लंब खीची गई है हम जानते ये और ये 90 जो दो पार्ट होए दोनों पार्ट क्या होते हैं 90 डिगरी होते हैं यानि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट 90 है यानि ये वाला पार्ट और बिन्दू पर लंब कीचा गया है यानि इत्मी जितने भी बिन्दू होंगे सारे के सारे बिन्दू क्या होंगे निरच्चिय इस्थिती में होंगे तो यह जो P sin टीटा है P sin टीटा के कारण बिन्दू P पर बैदु छित्र की तिवरता का मान ठीक है बैदु छित्र की तिवरता का मान कितना हो जाएगा बैदु छित्र की तिवरता का मान कितना हो जाएगा बैदु छित्र की तिवरता का मान हो जाएगा A2 और A2 is equal to 1 upon 4 by epsilon not into A2 ठीक है न क्या हो मतलब हम बात करेंगे P लेकिन P नहीं P साइन ठीटा है बटे दूरी का Q यानि दूरी कितना है R Q direction किधर होगा direction हमने आपको पढ़ाए इसके समांतर लेकिन प्लस Q से माइनस की रोड तो इसके समांतर मतलब इधर जाएगा ठीक है ये E2 का direction होगा क्या ये code 90 degree बनेगा हाँ 90 बनेगा क्योंकि ये और ये 90 तो ये वाली line तो हमने खीजदी है और ये वाली line भी इधर खीजदी है ये वाला code 90 है तो ये वाला code भी क्या हो जाएगा 90 हो जाएगा हमने अभी बताया बिंदू P पर परणामी वैदु छेतर कैसे निकलेगा बिंदू P पर परणामी वैदु छेतर जब दो बिक्टर किसी code पर कारे कर रहे हो जब दो बिक्टर किसी code पर कारे कर रहे हो तो उनका परणामी कैसे निकलता है उनका परणामी निकलता है E is equal to under root में E1 square plus E2 square plus 2 E1 E2 cos theta, theta कितना है? 90, cos 90 की value कितनी है? 0, हम जान दे cos 90 की value कितनी होती है? 0, तो E1 square plus E2 square, इधर sorry, plus 2 E1 E2 cos 90 की value कितनी है? 0, यानि E की जो value आएगी, वो हमारी पास आएगा E1 square plus E2 square, E1 square यहाँ है, यह E1 है, E2 square यहाँ है, मान उठा करके रखिये, result पाईए, E is equal to क्या हैगा? E is equal to E1 square, E1 मतलब यहाँ है, क्या है? 1 upon 4 pi epsilon 0 into 2 P cos theta, बटे R cube का square, E2 square, E2 मतलब यहाँ है, 1 upon 4 pi epsilon 0 into P sin theta, बटे R cube का square, अब इसी को solve करते हैं, अब देखिये द्यान से, solve कैसे कर रहे हैं, 1 upon 4 pi epsilon 0 का square यहाँ भी मिलेगा, 1 upon 4 pi epsilon 0 का square यहाँ भी मिलेगा, common कर लेंगे, P का square यहाँ भी मिलेगा, P का square, देखिये, सब में जो जो common है, चलिए, एक line हम एक्स्ट्रा बढ़ा देते हैं, द्यान से, is equal to क्या है, is equal to हमारे पास था, 1 upon 4 pi epsilon 0 का whole square, तो 1 upon 4 pi epsilon 0 का हमने क्या कर दिया, whole square, फिर क्या था, 2p cos, देखिये द्यान से, इधर देखिये, क्या है, 2p cos theta का whole square, पटे R cube का भी whole square, तो 2p cos theta बटे R cube का whole square करते हैं, तो 2p cos theta, 2 का square करेंगे 4, p का करेंगे p square, cos का करेंगे cos square theta, बटे R cube का करेंगे तो R के घाते 6 हो जाएगा, R cube का square कितना होगा, R के घाते 6, plus, दूसरे वाले का करेंगे तो क्या हैगा, 1 upon 4pi epsilon not ka whole square, वहाँ पर क्या था, बताइए, वहाँ पर क्या था, p sin theta बटे R cube, द्यान से, देखिये, p sin theta बटे R cube का whole square, तो p का square करेंगे, क्या हैगा, p square sin theta का square करेंगे, sin square theta r cube का करेंगे तो r के गाते 6 होगा अब ध्यान से common कर लेजे क्या 1 upon 4 pi epsilon not का whole square common है हाँ common है 1 upon 4 pi epsilon not का whole square common है common है p square भी common है देखे p square इसमें भी इसमें भी है बटे r cube भी common है क्या बचा हमें यहाँ पे बचा है 4 ओकी ठीक है यहाँ पे p square common कर लिया cos square theta बचा हुआ है यहाँ पूरा common हो चुका है p square भी common हो चुका है क्या बचा हुआ है sin square theta ठीक है और कुछ बचा है और कुछ बचा है यहाँ पे ध्यान से देख लीजे 1 upon 4 pi epsilon not का whole square यहाँ p square हमने common कर लिया है तो 4 cos square theta बटे R के गाते हमने च्छा कामल लिया है तो यहाँ पर क्या बचा है 4 cos square theta ओकी ठीक है यहाँ पर क्या बचाएगा sin square theta बिल्कुल सही है द्याद से E is equal to कितना हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon not का whole square बाहर निकल जाएगा 1 upon 4 pi epsilon not होगा P square बाहर निकल पाएगा P होगा R के गाते 6 बाहर निकलेगा R cube होगा अंदर क्या बचा है वो देखे 4 cos square theta plus sin square theta अग इन सब को हम cos के टर्म में लिखना चाहते है सब को cos के टर्म में लिखना चाहते है तो क्या हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon not यहाँ sin square theta है ठीक है into P के बटे R cube ठीक है 4 cos square theta sin square theta को लिख सकते है 1 minus cos square theta यह सुत्र है sin square theta क्या होता है 1 minus cos square theta यानि is equal to 1 upon 4 pi epsilon not into P के बटे R cube क्या हो जाएगा ध्यान से देखी 4 cos square theta में से 1 cos square theta जाएगा ठीक है तो क्या बनेगा 3 cos square theta plus 1 ठीक है इसको हम systematic लिख देते हैं एकदम आशानी से ठीक है ना एकदम नार्वली आपको समझ में आ जाएगा ध्यान से is equal to कितना हमारे पास आ गया is equal to आ गया 1 upon 4 pi epsilon not into P के बटे R cube ठीक है और यहाँ पे लिख रहे हैं 1 plus 3 cos square theta ठीक है यह हमारा है निरच्छी इस्थिती में वैदुच्छेतर की तिवरता का मान ठीक है ना निरच्छी इस्थिती में किसी भी बिंदू पर वैदुच्छेतर की तिवरता इस से आप इस वाली सुत्र से आप अच्छी इस्थिती और निरच्छी इस्थिती वाला भी प्रूफ कर सकते हैं आशानी से हमें आप आपको दिखा दिते हैं ध्यान से दिखी ये जो हमारा फार्बला पहले इसको नोट कर लिजे किसी भी बिन पर बैद्धुचित की तिवरता का मान कैसे निगा लेंगे सबसे इंपोर्टन का है इसका फीगर फीगर हमने आपको बना दिया अच्छे से समझा दिया ठीक है उसके बाद नारमली इसका प्रूफ था प्रूफ भी हमने कर दिया अगर हम आपसे पूछें ध्यान से अच्छी इस्तिती के लिए अच्छी स्थिती के लिए अच्छी स्थिती के लिए क्या हो जाएगा ध्यान से आप देखीगा अच्छी स्थिती के लिए मतलब यह जो बिंदु पी है यहां कही होना चाहिए था यहां कही पे अच्छी स्थिती के लिए मतलब दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा कर उपस्थित बिंदू तो यहाँ पे ये वाला बिंदू इधर होता तो theta की value कितनी होती? 0 होती, यानि अच्छी स्थिती के लिए theta is equal to क्या हो जाएगा? 0 हो जाएगा, अतह है e की value कितनी हो जाएगी? 1 upon 4 pi epsilon 0 into p के बटे r q ठीक है? क्या है? 1 plus 1 plus 3 cos square theta theta मतलब कितना? 0 e is equal to कितना हो जाएगा? 1 upon 4 pi epsilon 0 into p के बटे r q और cos 0 की value कितनी? 1, यानि 3 ए 4 4 बाहर निकलेगा तो कितना हो जाएगा? 2 हो जाएगा 4 बाहर निकलेगा तो कितना हो जाएगा? 2 हो जाएगा 2 p बटे r q और आपने यहीं तो पढ़ा है यहीं तो पढ़ा है अच्छी इस्थिती में बैंदुचित की तिवरता कामान यहीं तो आता है ठीक है यानि वहां से भी आप निकाल सकते हैं यहां से भी आप निकाल सकते हैं ध्यान से निरच्छी इस्थिति के लिए निरच्छी इस्थिति के लिए हम जानते निरच्छी इस्थिति के लिए ठीटा कितना हो जाएगा 90 क्योंकि निरच्छी इस्थिति मे नहीं यeवाला बिंदू इस इधर होना चाहिए था इधर मतलब कितना होना चाहिए था ठीक है तो ठीटा पराबर कितना हो जाएगा ठीटा रखेंगे तो क्या हो जाएगा हम एक लाइन साथ करते हैं, वान अपॉन 4पई F साइज नोट इन टू क्या है, P के बट्टे, R क्यूप, ठीक है, 1 प्लस 3 लॉक्रवन स्क्वेशचिए, ठीटा यानि, 1 प्लस 3 ऐस्वेशे ऐस्क्वेशर ठीटा नहीं, 3 ऐस्क्वेशर जीरो और cos 0 का मांन कितना ओता है sorry 0 नहीं 90 cos 2 90 का मान कितना होता है 0 ये पुरण क्या बनीगा 0 ये 0 बन जाएगा यानी 1 प्लस 0 यानी 1 आएगा और 1 बाहर निकलेगा तो 1 ही रहेगा 1 मान में कोई परिवर्तन नहीं करता तो 1 अपान 4Pi epsilon naught into P बटे R cube ये है E की value कितना आशान है हमें किसी भी बिंदू से अच्छे और निरच्छी सितिवाबा भी वैद्दू छित्किते बता निकाल सकते हैं ठीक है तो note कर लिज़े इसको आशानी से कोई भी doubt आपको नहीं रहा होगा आशकी वीडियो थोड़ी सी लम्मी है लेकिन important था यहां से आपके 5 नंबर के question या 3-4 नंबर के question 100% exam में फस्त हैं ठीक है इसके आगे हम लोग देखेंगे next day जो भी objective होगा जो भी numerical होगा ठीक है आपसे मिलेंगे next day तब तक best of luck